हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल है आप सभी के डियर स्टूडेंट्स। नवदीप सर की फिजिक्स की क्लास में आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों। तो देखिए प्यारे बच्चों, अपने आज एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, चैप्टर नंबर सत्रह, ठीक है, जिसका नाम है विद्युत चुंबकीय तरंगे संचार व समकालीन भौतिकी, ठीक है ना। बहुत ही यानी बढ़िया चैप्टर है, छोटा सा चैप्टर है और ये आपके चार नंबर का चैप्टर है, ठीक है। तो आज के जो अपने इसमें टॉपिक रहेंगे वो है मैक्सवेल समीकरण है, फिर विद्युत चुंबकीय तरंगे और इसके अभिलाक्षणिक, ठीक है। इसकी इंट्रोडक्शन करेंगे पहले अपने, फिर अपने इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। अपने आज यानी इसके स्टार्टिंग पार्ट ही है, तो <clears throat> इसमें मैक्सवेल जो समीकरण है ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आप इसका लगा लो, ठीक है ना। पहला ही टॉपिक इसका मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो एक नई एनर्जी के साथ। तो <clears throat> बच्चों इसमें जो आ, आ, ये अपना चैप्टर है ये टोटल है आपके चार नंबर का, ठीक है ना, चार नंबर का है। और इस बार के मॉडल पेपर के हिसाब से जो मैंने ब्लू प्रिंट तैयार किया था उसके हिसाब से एक क्वेश्चन इसमें एमसीक्यू आएगा इस बार, ठीक है। एमसीक्यू मतलब ऑप्शन वाला। एक क्वेश्चन इसमें कौन सा आएगा, रिक्त स्थान का क्वेश्चन आएगा, और एक क्वेश्चन आपका दो नंबर का आएगा इसमें, जो यानी कि अति लघुत्तरात्मक प्रश्न जिसे आप बोल सकते हैं, ठीक है ना। तो ये आए इसकी टोटल मार्किंग आए, एक ही चैप्टर है, चार नंबर का छोटा सा चैप्टर है, कोई ज़्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है। तो बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझना है, समझते हुए चलना है। और ये क्या है कि ये जो मॉडर्न फिजिक्स है अपनी, उसका क्या है, एक तरह से ये स्टार्टिंग है, ठीक है ना। मॉडर्न फिजिक्स जो आधुनिक भौतिकी जिसे अपने बोल देते हैं, यानी कि जो आज के ज़माने की फिजिक्स है उसका ये स्टार्टिंग पार्ट है। यानी इसमें बेसिक बेसिक सी चीज़ें आपको दी हुई हैं जो बारहवीं क्लास के बच्चे समझ सकें, ठीक है ना। तो सबसे पहला जो टॉपिक है वो है मैक्सवेल की समीकरणें। ये मैक्सवेल एक साइंटिस्ट थे, इन्होंने समीकरणें दी अपनी, चार समीकरणें दी टोटल, और ये चार समीकरणें आपके पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जो दो नंबर का क्वेश्चन आपका इसमें से आता है तो वो दो नंबर का क्वेश्चन इसमें से आ सकता है। एमसीक्यू भी इसमें से बन सकता है। एमसीक्यू में क्या दे सकते हैं आपको, चार समीकरणें दे देंगे, एक उसमें मैक्सवेल समीकरण नहीं होंगी, बाकी तीन होंगी, या फिर बाकी तीन नहीं होंगी, कोई एक होगी तो आपको पहचान नहीं आ सकती है, ठीक है। और बाकी आ सकता है कि मैक्सवेल की चारों समीकरणें लिखिए। तो <clears throat> अब देखो विद्युत चुंबकत्व, यानी विद्युत चुंबकत्व फिजिक्स की कौन सी ब्रांच है जो अपने सेवन्थ चैप्टर में स्टार्ट की थी, सातवें चैप्टर में, विद्युत धारा प्रवाहित करने पर चुंबकीय क्षेत्र का उत्पन्न होना, ठीक है ना। तो विद्युत चुंबकत्व की व्याख्या हेतु मैक्सवेल ने चार मूल समीकरणें दी जिन्हें मैक्सवेल समीकरणें कहा जाता है, और ये निम्न है, ठीक है ना। कि मैक्सवेल जो साइंटिस्ट थे इन्होंने क्या किया, चार समीकरणें दी हैं अपनी, और ये चार समीकरणें हालांकि पहले दी हुई थी, लेकिन इन्होंने और वैज्ञानिकों ने दी हुई थी, लेकिन इन्होंने क्या किया कि इन समीकरणों की सहायता से कुछ निष्कर्ष प्राप्त किए और वो निष्कर्ष उन साइंटिस्ट ने नहीं निकाले थे, इन समीकरणों की हेल्प से मैक्सवेल ने सबसे पहले निकाले थे। तो इस कारण मैक्सवेल की समीकरणें इसे कहा जाता है। हालांकि चारों समीकरणें दी और वैज्ञानिक के द्वारा दी थी, मैक्सवेल ने या तो इसमें थोड़ा मॉडिफिकेशन दिया या इन समीकरणों का उपयोग करके उसने कुछ अलग तरह के रिजल्ट निकाले थे, ठीक है ना। तो देखो सबसे पहली जो समीकरण आपको मैं कहता हूं कि इन समीकरणों को जैसे भी याद हो सकता है आपको याद करनी है ये वाली समीकरण, ठीक है ना। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट समीकरणें हैं चारों। सबसे पहली जो समीकरण आपने पढ़ा हुआ है E dot D A is equal to Q बटा epsilon epsilon naught epsilon zero, या ई डॉट डी एस भी लिख सकते हो यहाँ पर आप। मैंने बुक के हिसाब से लिखा है, बुक में डी ए दिया हुआ है, या आप डी एस भी लिख सकते हो, ये आपकी इच्छा है। और ये किसकी समीकरण है? स्थिर वैद्युतिकी के लिए गाउस का नियम, गाउस का नियम है ये। मैक्सवेल ने इस समीकरण को यूज किया और कुछ निष्कर्ष प्राप्त किए, इस कारण ये मैक्सवेल के समीकरणों में शामिल किया जाता है। हालांकि ये इक्वेशन किसने दी थी, समीकरण किसने दी थी? गाउस ने दी थी, ठीक है ना। दूसरी जो समीकरण है वो आपने आठवें चैप्टर में पढ़ी थी, कौन सी? ऊपर वाली तो दूसरे में चैप्टर में थी, ये आठवें चैप्टर में आई थी। ये था चुंबकत्व के लिए गाउस का नियम, B dot D A is equal to zero. इसका रिजल्ट अपने ये पढ़ा था कि चुंबक में एकल ध्रुवों का अस्तित्व नहीं होता है, चुंबक में हमेशा जो ध्रुव होते हैं युग्म के रूप में एन और एस के रूप में पाए जाते हैं। इस कारण जो उनकी चुंबकीय सामर्थ्य है, एक की प्लस एम होती है, दूसरे की माइनस एम, तो ये हमेशा जीरो रहता है, ठीक है ना। इससे जो बी डॉट डी ए का मान होगा वो क्या होगा? जीरो रहेगा, ठीक है। वैसे आपकी जो बुक है, बुक में इसमें इसकी थ्योरी भी काफ़ी दी हुई है, तो बुक के हिसाब से मैं आपको कहूँगा कि अगर आप बुक को पढ़ना चाहते हो तो देखो बच्चों, बुक के हिसाब से ये जो समीकरण है ये चार दी हुई है यहाँ पर, आगे इनकी थ्योरी भी दी हुई है, ठीक है। तो थ्योरी एक्चुअल में वही दी हुई है जो आपने पहले पढ़ी हुई है, यानी कि जो गाउस का नियम है उसका क्या कथन है, ठीक है, और ये जो चुंबकत्व के लिए गाउस का नियम है इसका क्या कथन है, किसके बारे में बताता है। तो देखो बुक आप जरूर पढ़ना, इस चैप्टर के लिए बुक पढ़ना यानी अच्छा भी आपके लिए, लेकिन उस बुक में से जो जो क्वेश्चन बन सकते हैं, जो जो निचोड़ निकलता है वो मैं आपको करवाऊंगा, ठीक है ना, वो नोट्स में होगा। बाकी डिटेल के लिए आप बुक भी पढ़ सकते हो, ठीक है। और एक इसका स्टार्टिंग वाला टॉपिक है विस्थापन धारा वाला, वो कटा हुआ अपने सिक्सटी परसेंट सिलेबस में कटा हुआ वो टॉपिक, तो वो अपने नहीं कर रहे, इस कारण यहीं से स्टार्ट कर रहे हैं। तीसरी जो समीकरण है ये आपके नाइन्थ चैप्टर में आएगी, अभी मैंने तो करवाया नहीं, लेकिन जिस बच्चे नाइन्थ चैप्टर कर रखा है तो वो क्या है, ये फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम है। इसमें ई डॉट डी एल जो विद्युत क्षेत्र का रेखीय समाकलन जो कि विभव के बराबर आता होता है, पोटेंशियल के बराबर आता है, वो फ्लक्स में परिवर्तन की दर के क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है ना।
और लास्ट वाली जो समीकरण इसमें आ रही है वो समीकरण किसकी है, मैक्सवेल एम्पियर का नियम। अब ये वाली समीकरण एम्पियर का नियम था वैसे तो, अगर मैं इतने की बात करूं तो ये आपने सातवें चैप्टर में पढ़ा था, लास्ट में जाके जो परिनालिका टोरोइड था उससे जस्ट पहले एम्पियर का नियम इतना। लेकिन ये चीज मैक्सवेल ने इसमें और जोड़ दी, उसने कहा कि ये म्यू जीरो तो आता ही है, म्यू जीरो के साथ यहाँ पर आई है तो मतलब ये चीज भी आई है, और इस धारा को, ये एक करंट होता है, इस धारा को अपने विस्थापन धारा कह देते हैं। विस्थापन धारा क्या होती है वो आपके ना ही तो ज़्यादा डिटेल में है और ना ही अब आप तो काट ही दिया गया है इसे, तो इसके बारे में आपको ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं है डिटेल लेने की। ये बस आपको याद रखने एक तरह की विस्थापन धारा होती है ये, ठीक है ना। E epsilon naught d phi upon d t, इसको विस्थापन धारा बोलते हैं। तो ये चार समीकरणें हैं और लास्ट वाली समीकरण को मैक्सवेल ने मॉडिफाई किया क्योंकि एम्पियर ने ओनली म्यू नोट आई तक दी थी समीकरण। ये जो पद है इसमें ये मैक्सवेल ने खुद ने जोड़ा था और इसको मॉडिफाई किया था इस समीकरण को, तो इस कारण इसे मैक्सवेल एम्पियर का नियम भी बोल देते हैं, ठीक है। एम्पियर का भी इसमें हिस्सा है और मैक्सवेल का भी है, तो इस कारण ये चारों समीकरणें आपको बहुत ही अच्छे तरीके से बच्चों याद रखनी है। बार बार आपको कह रहा हूँ, इनको लिख लिख के कॉपी में आठ दस बार लिख के देख लो, चारों समीकरणें आपकी याद हो जाएंगी, ठीक है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसको आप लगा लो। फिर उसके बाद है विद्युत चुंबकीय तरंगे और इसके अभिलाक्षणिक, electromagnetic wave waves and their characteristic. विद्युत चुंबकीय तरंगे क्या होती हैं और उसके अभिलाक्षणिक यानी गुण क्या हैं उसके। तो मैक्सवेल की जो समीकरण है ये विद्युत चुंबकीय तरंगों के उत्पादन के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देती हैं, ठीक है। मैक्सवेल की जो समीकरण है, अब एक चीज मैं आपको यहाँ पर ये सब सबसे पहले क्लियर कर दूं कि जो अपने अब आगे टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं इसमें निष्कर्ष अपने पढ़ेंगे, और बाकी कई बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा कि सर ये मैक्सवेल की समीकरणें आई कैसे या मॉडिफाई कैसे किया, तो वो आपकी बुक में क्लियरली एक बात लिख रखी है कि यह बात इस अध्ययन स्तर पर, यानी इसका अध्ययन इस स्तर पर अपेक्षित नहीं है, मतलब 12th लेवल में इसका अध्ययन संभव नहीं है। तो जो चीज़ें आपको दी हुई है बस उनको आपको पढ़ना है। तभी मैं आपको बार बार यही चीज़ कहता हूँ। मैं ये चीज़ इसलिए नहीं कहता कि मैं बचना चाहता हूँ आपसे, भाई कई बच्चे मेरे से क्वेश्चन ना पूछ लें, तो बताने को मैं डिटेल बता सकता हूँ, ठीक है ना। एमएससी तक एमएससी फिजिक्स में की हुई है तो 12वीं की चीज़ तो बता ही सकता हूँ आपको, ठीक है। लेकिन बात क्या है कि अगर मैं आपको डिटेल में करवाने लग गया तो फिर आप ही कंफ्यूज हो जाओगे कि यार सर ये है क्या। तो इस कारण मैं आपको यही कहता हूँ कि जो आपकी बुक में दिया वही पढ़ो, ठीक है। तो जो मैक्सवेल की समीकरण है इसके निष्कर्ष अपने को डायरेक्ट पढ़ने हैं भी क्या क्या निष्कर्ष इससे निकलते हैं। अब कैसे निकलते हैं वो नहीं, ओनली क्या निष्कर्ष निकलते हैं वो। परिवर्तनशील विद्युत व परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे की उत्पत्ति कर सकते हैं। इसको मैक्सवेल ने गणितीय रूप से सिद्ध किया। वैसे तो अपने पढ़ा ही हुआ है भी अगर अपने विद्युत क्षेत्र में परिवर्तन करेंगे या चुंबकीय क्षेत्र में एक दूसरे को उत्पन्न कर देंगे वो वाले।
अब नेक्स्ट है जो दूसरा है, एक त्वरित आवेश ही विद्युत चुंबकीय तरंगे उत्सर्जित करता है। भी एक क्या है, त्वरित, त्वरित मतलब जिसका त्वरण हो, त्वरण मतलब वेग में परिवर्तन हो रहा हो। अगर कोई ऐसा आवेश है जो आवेश के वेग में क्या है, लगातार परिवर्तन हो रहा है, तो वो क्या है, विद्युत चुंबकीय तरंगे उत्सर्जित करता है। समझ आई बात? तो इस कारण एक त्वरित आवेश ही विद्युत चुंबकीय तरंगे उत्सर्जित करता है। अब विद्युत चुंबकीय तरंगे निर्वात में प्रकाश के वेग से गमन करती हैं, ये भी मैक्सवेल ने बताया था और ये सूत्र अपने पढ़ेंगे भी। भी मैक्सवेल ने जो सूत्र दिया था उसने ये बताया भी कि विद्युत चुंबकीय तरंगे प्रकाश के वेग से गति करती हैं और एक सूत्र के माध्यम से उसने दर्शाया भी इसको गणितीय रूप में। फिर विरामावस्था में आवेश विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करता है, वह नियत वेग से गतिमान आवेश विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र दोनों उत्पन्न करता है। इन दोनों क्षेत्रों के कारण व्योम में ऊर्जा घनत्व होता है और वह समय के साथ अपरिवर्तित रहता है। भी ये कहने का मतलब वही जो अपने आज तक पढ़ चुके हैं भी विद्युत क्षेत्र, रुका हुआ आवेश और गतिमान, तो ये रिजल्ट तो अपने पहले भी पढ़ चुके हैं, लेकिन मैक्सवेल का फर्क क्या है इसमें, मैक्सवेल ने अलग क्या किया कि उसने गणितीय रूप से इसको सिद्ध कर दिया, मैथमेटिकली इसको क्या किया, प्रूव किया। और लास्ट लाइन का मतलब क्या है कि इन दोनों क्षेत्रों के कारण व्योम में ऊर्जा घनत्व होता है। भाई ये जो दोनों क्षेत्र हैं, ये दोनों क्षेत्र क्या करते हैं, ऊर्जा उत्पन्न करते हैं, मतलब कि वहां पर ऊर्जा उपस्थित होती है। जहां पर अगर मान लो विद्युत क्षेत्र है तो वहां विद्युत ऊर्जा होगी, अगर चुंबकीय क्षेत्र है तो चुंबकीय ऊर्जा होगी, और अगर दोनों ही हैं तो विद्युत और चुंबकीय ऊर्जा दोनों होंगी। तो मतलब कि व्योम का मतलब यहाँ थ्री डी में कि जो एरिया जहां पर विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो रखा है उस एरिया में विद्युत ऊर्जा उपस्थित होगी, उसको ऊर्जा घनत्व बोल देंगे। ऊर्जा घनत्व मतलब इकाई आयतन में ऊर्जा कितनी है उसको ऊर्जा घनत्व। तो ऊर्जा यहाँ पर इसका, इस लाइन का मतलब है भी जिस स्थान पर विद्युत क्षेत्र या चुंबकीय क्षेत्र होगा वहां पर क्या होगा, ऊर्जा घनत्व होगा, मतलब कि विद्युत या चुंबकीय ऊर्जा वहां पर उपस्थित होगी, ठीक है ना। फिर उसके बाद विद्युत चुंबकीय तरंगों की उत्पत्ति। अब उत्पत्ति वैसे ही अलग टॉपिक नहीं दिया हुआ, लेकिन मैंने इसको बना दिया है। ये आपके, अगर मैं बुक में इसको दिखाना चाहूँ आपकी, तो बुक में ये डायरेक्ट दिया हुआ है, ये, ये देखो, ए, और वह इसके अभिलाक्षणिक ये टॉपिक तो कर ही रहे हैं, यहाँ से मैंने क्या किया, अलग टॉपिक बना दिया, ठीक है। तो थोड़ी साइंटिस्टों की हिस्ट्री है इसमें क्या कि मूलतः विद्युत चुंबकीय तरंगों का उत्पादन दोलनीय आवेश द्वारा होता है। दोलनीय आवेश का मतलब पता क्या होता है कि वो आवेश जो दोलन गति कर रहा हो। दोलन गति मतलब कि या तो एक ही पॉइंट के क्या हो, इर्द गिर्द गति कर रहा हो, और या फिर क्या हो, मान लो जैसे घड़ी की घड़ी के पेंडुलम की गति होती है वैसे, या इस प्रकार से गति कर रहा हो, जो ये आवर्त गति कह देते हैं, सरल आवर्त गति, दोलन गति कर रहा हो, मेनली वो आवेश क्या करता है, विद्युत चुंबकीय तरंगों का उत्सर्जन करता है।
ठीक है ना। विद्युत चुंबकीय तरंगों का वो क्या करता है, उत्सर्जन। मूलतः विद्युत चुंबकीय तरंगों का उत्पादन दोलनीय आवेश द्वारा होता है, क्योंकि दोलनीय आवेश भी त्वरित आवेश होता है। त्वरित का मतलब उसके वेग में परिवर्तन हो रहा होता है। जैसे कि अगर मान लो मैं पेंडुलम की बात करूं, ये पेंडुलम की गति एक दोलन गति है, तो इसका क्या है, जब ये पेंडुलम इधर अपनी मैक्सिमम स्थिति पर जाता है, अधिकतम स्थिति पर, अधिकतम विस्थापन की स्थिति बोल देते हैं, या यहाँ पर जाता है, तो अब इसकी क्या होती है, जो टोटल ऊर्जा होगी, इसकी स्थितिज ऊर्जा होगी, इसका वेग वो यहाँ पर जाकर बिल्कुल जीरो हो जाता है। और यहाँ पर इस पॉइंट पर अगर निम्न वाली स्थिति पर बात करूँ तो यहाँ इसका वेग मैक्सिमम यानी अधिकतम होता है, ठीक है ना। जब वो ऐसे गति कर रहा होता तो यहाँ जाकर रुक जाता है, मतलब इसका वेग यहाँ पर शून्य है। तो मतलब समय के साथ इसका वेग क्या होता रहता है, परिवर्तित होता रहता है। तो वेग में परिवर्तन ही क्या उत्पन्न करता है, त्वरण। तो मतलब ये त्वरित आवेश होता है। तो दोलनी यानी कि दोल आवेश को जब दोलन करवाएंगे तो तब क्या उत्पन्न होगा, वहां पर विद्युत चुंबकीय <coughs> तरंगे उत्पन्न होंगी, ठीक है। अब विद्युत चुंबकीय तरंगों का प्रायोगिक प्रदर्शन सर्वप्रथम हर्ट्ज ने अठारह सौ सतासी में किया था। भी देखो मैथमेटिकल तो विद्युत चुंबकीय तरंगों के बारे में मैक्सवेल ने बता दिया, लेकिन प्रायोगिक रूप से मतलब लैब में जो इसको बनाने का काम किया, भी विद्युत चुंबकीय तरंगें वास्तव में कैसी होती हैं, क्या इसके गुण होते हैं, तो वो सबसे पहला प्रयोग किया था सन अठारह सौ सतासी में मैक्सवेल सॉरी हर्ट्ज ने, ठीक है। हर्ट्ज जो अपने आवृत्ति की आवृत्ति का मात्रक पढ़ते हैं ना, हर्ट्ज जो होता है, तो वो हर्ट्ज एक साइंटिस्ट ही थे। इन्होंने दोलनी विद्युत द्विध्रुव की सहायता से, यानी कोई द्विध्रुव होगा जो विद्युत का दोलन कर रहा होगा, अपने को इससे नहीं लेना देना कि क्या होता है कि कोई दोलनी विद्युत द्विध्रुव, इसको लेकर उन्होंने 6 सेंटीमीटर तरंग दैर्ध्य की तरंगों का उत्पादन किया। मतलब कि जो ऐसी तरंगें बनाई जिनकी तरंग दैर्ध्य क्या थी, 6 सेंटीमीटर थी, ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ कि भारतीय वैज्ञानिक आचार्य जगदीश चंद्र बसु ने प्रयोगशाला में पाँच मिलीमीटर से लेकर पच्चीस एम एम, पच्चीस मिलीमीटर तरंग दैर्ध्य प्रकाश प्रकाश सॉरी परास की तरंगों का सफलतापूर्वक उत्पादन किया। वे प्रयोगशाला की दूरियों में से सहसूचित करने में सफल रहे। भाई भारतीय वैज्ञानिक थे आचार्य जगदीश चंद्र बसु, जिन्होंने पौधों पर भी बहुत प्रयोग किया। उन्होंने बताया था कि पौधे हैं जो हमारी फीलिंग समझ सकते हैं। एक इन्होंने प्रायोगिक रूप से उसको दिखाया था कि जब अपने कैंची लेकर जाते हैं किसी पौधे के पास तो वो डरता है, और अगर अपने उसको पानी देते हैं तो वो क्या है, हंसता है अपने को देखकर, ठीक है ना। भी पौधों में भी फीलिंग्स होती हैं इंसानों की तरह, वो इन्होंने ही बताया था। तो इन्होंने विद्युत चुंबकीय तरंगों में भी प्रयोग किया। क्या कि इन्होंने प्रयोगशाला में तरंगे बनाई, बिल्कुल जैसे हर्ट्ज ने बनाई थी वैसी ही, लेकिन इनकी तरंग दैर्ध्य थी पाँच मिलीमीटर से लेकर और पच्चीस मिलीमीटर तक, ठीक है। और इसका इसको सहसूचित करने में सफल रहे प्रयोगशाला की दूरी में। इसका मतलब पता क्या है भी, प्रयोगशाला के अंदर अंदर एक स्थान से लेके दूसरे स्थान तक भेजने में उसको सफल रहे। भी यहाँ से भेजा और मान लो गेट पर जाकर उन्होंने कोई ऐसा उपकरण लगाया भी उससे पता लग जाए भी यहाँ पर तरंगे आई है या नहीं, तो उन्होंने वहां पर चेक किया कि वाकई तरंगे क्या होती हैं, आगे संचरित होती हैं। सहसूचित मतलब उनको डिटेक्ट करना एक जगह से दूसरी जगह भेजकर भी वास्तव में तरंगे वहां पर गई है या नहीं, तो उन्होंने अपनी लैब में तरंगों को इधर उधर भेजने भेजकर उन्होंने चेक किया कि कैसे ये विद्युत चुंबकीय तरंगे जाती हैं, ठीक है। हालांकि उस समय ये बहुत बड़ी उपलब्धि थी, लेकिन इसके बाद क्या हुआ, इटली के वैज्ञानिक मार्कोनी ने ही इतनी ही तरंग दैर्ध्यों का उत्पादन कर एंटेना की सहायता से कई किलोमीटर तक भेजने में सफलता प्राप्त की। बिल्कुल जितनी तरंग दैर्ध्य की तरंगें जगदीश चंद्र बसु जी ने उत्पादित की थी, बिल्कुल वैसी ही तरंगे मार्कोनी नाम के साइंटिस्ट थे, इटली के वैज्ञानिक थे। इन्होंने क्या किया, एंटीना की सहायता से उनको कई किलोमीटर तक भेजने में सफलता प्राप्त की। लेकिन आप देखो कि जो विद्युत चुंबकीय तरंगों के बारे में जब अपने डिटेल में पढ़ते हैं तो जगदीश चंद्र बसु जी का नाम कहीं नहीं आता, ठीक है। हाँ, हमेशा आप ऐसे ही पढ़ोगे कि मार्कोनी थे, मार्कोनी ने क्या किया कि तरंगों को भेजने का काम किया, कम्युनिकेशन सिस्टम, संचार तंत्र में इनकी बहुत बड़ी योगदान है, इन्होंने रेडियो का आविष्कार किया। लेकिन जो नींव थी वो जगदीश चंद्र बसु जी ने रखी थी। बात ये है कि उस टाइम जो अपना भारत देश था वो क्या था, अंग्रेजों का गुलाम था, और गुलाम होने के कारण क्या हुआ कि जो अपने यहाँ के वैज्ञानिक थे उनकी कोई बात नहीं सुनता था, उनको ना ही ज़्यादा कोई हाईलाइट करता था। अंग्रेज थे तो अंग्रेज अपनी ही मनमानी करते थे, अपने ही लोगों का वो नाम लेते थे। तो इस कारण भारत में प्रतिभाएं तो बहुत थी, लेकिन उनको आगे लाने का काम, यानी उनको उतनी फैसिलिटी नहीं मिल पाती थी कि वो अपने आप को आगे ला सके, ठीक है ना। तो वैसे क्या है, अपने जो विद्युत चुंबकीय तरंगों का उत्पादन भारतीय वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बसु जी ने सर्वाधिक सर्वप्रथम एक जगह से दूसरी जगह भेजने में सफलता प्राप्त की थी, लेकिन नाम मार्कोनी का चलता है अंग्रेजों का आधिपत्य यहाँ पर होने के कारण, ठीक है। और मार्कोनी ने इन्हीं तरंगों की सहायता से बेतार संप्रेषण, वायरलेस कम्युनिकेशन में सफलता प्राप्त की कि अपने क्या है, जो अपने अब मोबाइल चलते हैं या और या जैसे रेडियो पर जैसे अपने सुनते हैं प्रोग्राम, तो वो भी तरंगों के माध्यम से आते हैं। तो वो सारा कुछ यानी बेतार संप्रेषण यानी वायरलेस, जिसमें तार नहीं होती है, वायरलेस कम्युनिकेशन में भी इन्होंने सफलता प्राप्त की थी, यही जनक थे, ठीक है। तो ये विद्युत चुंबकीय तरंगों के बारे में बच्चों इंट्रोडक्शन थी आपके। और यहाँ पर मैंने दो चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं जो आपके काम आएंगी इस चैप्टर में। एक बार मैं यहाँ पर इसको शिफ्ट कर देता हूँ मेरी फ़ोटो को। तो देखो क्या है तरंग दैर्ध्य। वैसे तो आपने ग्यारहवीं क्लास में इनको पढ़ रखा होगा, तरंग दैर्ध्य और आवृत्ति, ठीक है। थोड़ी थोड़ी बेसिक तरंग दैर्ध्य, जैसे अपने तरंग का ग्राफीय निरूपण बनाते हैं तो ये इसके ऊपर वाले भाग क्या होते हैं, श्रृंग बोल देते हैं इनको, और नीचे वाले भागों को गर्त बोल देते हैं। तो या तो दो क्रमागत श्रृंगों के बीच की दूरी या दो क्रमागत गर्तों के बीच की दूरी को अपने क्या बोल देंगे, तरंग दैर्ध्य बोल देते हैं। और तरंग दैर्ध्य अपने को इस बात को बताती है कि जो आपके पास तरंग है वो कितनी अधिक दूरी तक जा सकती है। जिसकी तरंग दैर्ध्य कम है वो कम दूरी तक जा सकती है, जिसकी तरंग दैर्ध्य अधिक है वो क्या है, तरंग अधिक दूरी तक जा सकती है, ठीक है ना।
और यहाँ पर है आवृत्ति। आवृत्ति फ्रिक्वेंसी क्या होती है, इकाई सेकंड में किए गए कंपनों की संख्या वैसे तो, लेकिन आवृत्ति का सूत्र आपको म्यू बराबर सी बटा लैम्डा ये याद रखना है। और ये मेन चीज याद रखनी है कि जो म्यू आवृत्ति होती है वो लैम्डा की क्या होती है, व्युत्क्रमानुपाती होती है। मतलब जिस तरंग की तरंग दैर्ध्य ज्यादा होगी उसकी आवृत्ति कम होगी, और जिसकी आवृत्ति ज्यादा होगी उसकी तरंग दैर्ध्य कम होगी। ये आपको याद रखना है, जो कि इस चैप्टर में आगे काम आएगा, ठीक है ना बच्चों। तो ये थी बच्चों इस चैप्टर की इंट्रोडक्शन। मुझे जरूर बताना आपको कैसी लगी। बहुत सारे बच्चों की डिमांड थी सर सत्रहवां चैप्टर, और सत्रहवां चैप्टर है भी इंपॉर्टेंट, छोटा चैप्टर है लेकिन फिर भी चार नंबर कवर करता है, जो कि आपके एग्जाम के लिए आज से बहुत है, ठीक है ना। लगभग यानी कि आप कह सकते हो सात परसेंट के करीब है, सात पॉइंट एक चार प्रतिशत आपके नंबरों का, मतलब छप्पन में से अगर छप्पन को टोटल सौ परसेंट मानते हो तो उसमें से सात परसेंट हिस्सा इस अकेले चैप्टर का है, तो जो कि बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो इस कारण आपको बहुत ही अच्छे तरीके से इस चैप्टर को करना है और मुझे ज़रूर बताना कैसी लगी वीडियो। इसी तरीके से अपने इस चैप्टर को आगे कंटिन्यू करके। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए thank you, have a nice day. प्यारे बच्चों अपने घर पर रहें, सुरक्षित रहें और कोरोना से अपने आप का बचाव रखें।